सुशान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीज़े बाहर निकल के आई हैं कुछ मैंने इंटर्व्यूस पड़े हैं कुछ डिरेक्टली भी बात की है तो उनके पिता जी का कहना है कि वो फिल्म इंडस्ट्री में हो रही ही टेंशन के करके बहुत जादा परेशान थे अ बाद में आपको बताऊंगी के मुवी माफिय ने आख की सिर्फ उनको बैंन किया था सिस्टेमाटिक डिस्मेंटलिंग कैसे कत्रा करके उनका दिमाग तोड़ा गया है उनको मारा गया है तो ब्लाइन आइटम आप इसलिए हैं क्योंकि आप जब जूठ लिखना होता है ब्लाइन कि अनको माचेव, उसकी की डिस्क्रिप्शन होती है, जैसे मेरे बारे में लिखा जाएगा जिस लड़की के गुंगराले बाल है, जिसको नैश्नल आवार्ड मिला हुए, साइकोटीक है इस तरह से जो की मनाली सेanks हैं, डिस्क्रिप्शन पूरी दीजाएगी, मुंबई मिरर लिखता है कि पार्टी में तमाशा करने के बाद सुषान्त ने सकांच की बॉटल एक डिरेक्टर के सर पे दे मारी 18 अक्टूबर 2018 को डियने लिखता है कि सुषान्त ने अपनी को एक्टर का रेप किया और वो मीटू के चलते अब जेल जा सकता है और ऐसी नाजाने कितने अंगिनत जूट और ये जो बुद्धी जीवी जर्रलिस्ट हैं ये जो चील कवे गिद हैं जो मूवी माफिया के पाले हुए हैं ये इसको mental, emotional, psychological, lynching को जर्नलिजम कहते हैं मेरे बारे मेरे अज़ तक जो भी कहा गया मैंने कुछ निका लेकिन जब एक सुतंतरता सेनानी के खिलाफ गंदगी लिखी गई मैंने उस जर्नलिस्ट को पालव किया आपको वदा है उसी राचार सीनियर जर्नलिस्ट ने मेरे खिलाफ एक गिल्ड बनाई एलां किया गया क इसकी फिल्म को बैंग किया जाए फ्लॉप किया जाए आपको तीन हजार जर्नलिस्ट गैंग अप होते हैं एक अकेली लड़की पर उसकी emotional lynching करते हैं सरयाम और यह समाज कुछ नहीं कहता है कानून कुछ नहीं कहता है मैंने उनको उन पर केस करने की कोशिश की मगर एक मही इने बाद हो गायब हो गए मेरी फिल्म रिलीज हो गायब हो गए तो मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर यह समाज जिस अन्याय की बुनियाद पर खड़ा है और कभी आवाज नहीं आप यह पढ़ते हैं चटकारे लेते हैं कभी आपने सोचा है कि कभी नेपो किड्स के बार करेंगा कि क्या गुजरती होगी